तो आज हम पाइथन की क्लासेस में इनपुट आउटपुट की चैप्टर में आ गए हैं। तो हम बात करेंगे आउटपुट के बारे में कि हम किस तरह से आउटपुट दे सकते हैं। मतलब जो हम प्रिंट का कमांड लगाते हैं, तो अभी तक तो प्रिंट के बारे में हमने आपको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ाया, बट अब प्रिंट के बारे में अच्छे से आपको हम पढ़ाएंगे। जैसे कि मान लीजिए कि कोई प्रिंट करना है तो हम लिखते हैं प्रिंट, और कोई टेक्स्ट प्रिंट करना है तो इन्वर्टेड कॉमा में लिख देते हैं। जैसे कि मैंने लिख दिया I P T Excel school, तो ये जो है रन करने पे सेम थिंग आपको बाहर प्रिंट कर देता है। जैसे देखिए I P T Excel school. लेकिन इस पे में इसमें भी कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं अगर डबल कोटेशन ना लगाऊं, सिंगल कोटेशन से भी क्या प्रिंट कर सकता है, तो चलिए इसको भी एक बार ट्राई करके देखते हैं। तो सिंगल कोटेशन से भी जब हम प्रिंट करते हैं तो भी प्रिंट हो जाता है। तो इसका फाइनल है कि आप सिंगल कोटेशन और डबल कोटेशन दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी क्लास अपनी प्रिंट लेने के लिए। अब इसमें बारी आती है कि डबल लाइन को क्या यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे आ, यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट, और यहाँ पे मैं लिख दिया advance Excel training, advance Excel training. अब मैं इसको रन करूंगा तो आप देखेंगे कि दो यहाँ पे अलग-अलग लाइन में दिख रहा है Advanced Excel ट्रेनिंग। अगर मैं यहाँ एक और चीज़ करना चाहता हूँ, जैसे एड्रेस, तो मैं आप यहाँ पे देता हूँ कि मेरा एड्रेस है मुजफ्फरपुर, तो मैं मुजफ्फरपुर को चाहता हूँ नीचे डालना, मुजफ्फरपुर को नीचे डालना, तो कुछ नहीं करना है, मुझे इस पर स्लैश एन कर देना है। क्या कर देना है, स्लैश एन, और फिर रन कीजिए तो देखिए मुजफ्फरपुर नीचे आ जाता है। अब मान लीजिए कि मुझे मुझे मुजफ्फरपुर को नीचे नहीं करना है, मुझे टैब मुजफ्फरपुर को नीचे नहीं करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे एक चीज़ और डालता हूँ कि प्रिंट, और यहाँ पे लिखा बिहार और पिन नंबर, पिन में डैश दे दिया और मैं स्लैश टी और अपना पिन नंबर डाल दिया। अब क्या होगा कि अब हम प्रिंट करेंगे तो इसमें देखेंगे पिन नंबर के बीच में एक एक टैब का स्पेस होगा। तो यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर लीजिए, अगर आप एन लगाते हैं तो ये एक रो नीचे कर देता है, अगर आप टी लगाते हैं तो एक रो नीचे कर देता है। अब क्या हो कि अब मैं अलग अलग प्रिंट कमांड दूँ, जैसे सी में क्या होता है कि आप एक प्रिंट कमांड दीजिए या दस प्रिंट कमांड दीजिए, वो इकट्ठा ही आता, टूटता नहीं है। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया मोबाइल +91 8802579388। और मैं यहाँ पे नीचे अपनी ईमेल आईडी देता हूँ प्रिंट, प्रिंट, और यहाँ पे मैंने कर दिया ईमेल, और ईमेल में यहाँ हम देते हैं कि Kumar at the rate I P T India dot com. अब क्या होगा, क्या कि प्रिंट करते समय मोबाइल नंबर और जो है अलग-अलग लाइन में आएंगे या एक ही लाइन में आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप अगर लाइन में लाइन प्रोग्राम लिखते हैं तो प्रिंट भी आपका इस तरह से लाइन बाय लाइन होता है। तो स्लैश एन और स्लैश टी जब हम एक ही, एक ही प्रिंट कमांड में अगर हम दो तीन लाइन प्रिंट करवाना चाहें तो इसका यूज हम करते हैं। अब एक चीज़ और रखिएगा कि अगर मैं इसी में डबल स्लैश दे दूँ तब क्या होगा। तो एक बार इसको हम नीचे करते हैं, तो यहाँ प्रिंट में मैं डबल स्लैश डबल स्लैश दे दिया, डबल स्लैश करके एन कर दिया। अब मैं इसको रन करता हूँ तो आप यहाँ देखेंगे कि स्लैश एन आएगा। मतलब आपको स्लैश एन प्रिंट करवाना है तो उस समय आपको डबल स्लैश देना होगा, वरना अगर आप स्लैश एन करते हैं या स्लैश टी करते हैं तो प्रिंट नहीं होगा, वो क्या होगा, वो आपका एक लाइन, एक न्यू लाइन दे दिया जाएगा। अब बात आती है रिपीटेशन। जैसे मैं थैंक्स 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 तीन बार देना चाहता हूँ, तो यहाँ मैं प्रिंट कमांड दूँ और प्रिंट में मैं इन्वर्टेड कॉमा में देता हूँ थैंक्स, तो मुझे यहाँ मैनुअली तीन बार लिखना पड़ेगा। पर प्रॉब्लम है कि मुझे अगर तीस बार लिखना हुआ किसी वर्ड को, थैंक्स हटा दीजिए, Programming में ऐसा हो सकता है कि किसी चीज़ को तीन बार रिपीट करना हुआ, तब क्या करेंगे? तब आपको कुछ नहीं करना है, इसमें थ्री मल्टीप्लाई कर दिया मैंने यहाँ पे और स्पेस देके हमने रन करते हैं। देखिए यहाँ पे थैंक्स थैंक्स थैंक्स, अब बीच में स्पेस नहीं है, तो क्या मैं अपने कमांड में स्पेस दे दूं तो क्या दोनों के बीच में स्पेस आएगा? हाँ बिल्कुल आएगा। आप देख सकते हैं कि स्पेस स्पेस स्पेस। अगर आप टैब यहाँ पे स्लैश टैब लगा देंगे तो ज़्यादा ब्लैंक, ज़्यादा स्पेस आ जाएगी। तो मल्टीप्लाई वाला system जो है कि आप जितना बार रिपीट करना चाहते हो उसको उतना बार मल्टीप्लाई कर सकते हो। Excel में इसके लिए हम लोग रिपीट का, रिप्ट का फॉर्मूला जो होता है, रैप्ट का फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, बट यहाँ रैप्ट की जगह पे हम जस्ट इस तरह से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि हम दो वर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं और दोनों में क्या डिफरेंस है। चलिए हम आपको बताते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट, और प्रिंट देने के बाद मैंने लिख दिया एडवी Excel और इक्वल, फिर मैंने यहाँ पे प्लस का साइन दिया और मैंने लिख दिया सेवेंटी फाइव हंड्रेड। अब मैं इसको एक बार रन करता हूं तो आप देखेंगे कि इक्वल और इसके बीच में कोई गैप नहीं है, नहीं है, बिल्कुल गैप नहीं है। बट अगर आपको अलग-अलग देनी है तो अलग-अलग आप इस चीज़ को दे सकते हैं। यहाँ पे कॉमा दे दीजिए, कॉमा दे के भी इस तरह से डबल डबल वर्ड को लिखा जा सकता है। बट उसमें ये होगा कि यहाँ पे देखिए स्पेस आ गया तो गैप आ जाता है। तो ये डिफरेंट है दोनों में कि आप इकट्ठा भी लिख सकते हैं प्लस का सिंबल देके, और आप इस तरह से कॉमा लगा के भी लिख सकते हैं। अब बात करते हैं हम किसी वेरिएबल, अभी जो हमने लिखा, अभी जो मैंने कोड्स दिए उस कोड में हमने किसी भी तरह का वेरिएबल्स नहीं लिया है, लेकिन अब हम बात करेंगे कि हम प्रिंट देते समय वेरिएबल्स का इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो इसको एक बार ट्राई कर लें, फिर अगली वीडियो में हम इसकी आगे की चीज़ों पर बात करेंगे।